नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अथर्व वर्मा है और आज की वीडियो में आप लोगों को दर्शन करवा रहा हूँ lapis lazuli जेमस्टोन की। जी हाँ दोस्तों, स्क्रीन पे आप लोग जो जेमस्टोन देख रहे हैं इसे lapis lazuli जेमस्टोन बोलते हैं, हिंदी में लाजवर्त बोलते हैं। अब लाजवर्त जो है वो एक हीलिंग क्रिस्टल भी है, यानी कि जो सेवन चक्रा ब्रेसलेट है उसमें से एक चक्रा को रिप्रेजेंट करता है lapis lazuli. lapis lazuli को यूज़ किया जाता है सेवन चक्रा के ब्रेसलेट में। और इसी के साथ ही साथ ये एक उपरत्न भी है शनि ग्रह का। जो लोग नीलम धारण करना चाहते हैं लेकिन नीलम धारण नहीं कर पा रहे हैं तो वो लाजवर्त धारण कर सकते हैं, क्योंकि ये शनि ग्रह का उपरत्न भी है। लाजवर्त यानी कि lapis lazuli दिखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव स्टोन है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख ही सकते हैं। दोस्तों, ऐसी एस्ट्रोलॉजी और जेमस्टोन से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड करी है, तो आप उन्हें भी जाके ज़रूर देखिएगा, आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। अब मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.
ये है ग्रीन कलर के हकीक रत्न, इसको बुध ग्रह के लिए धारण किया जाता है। हकीक रत्न में बहुत ही अच्छी एनर्जी होती है, सस्ता रत्न होता है, ये कम प्राइस में आ जाता है, इसका अंगूठे पेंडल भी, और इसको जो मुख्य रत्न होते हैं उसके स्थान पर इन रत्नों को भी धारण किया जा सकता है। इफेक्ट अच्छा दे देता है ये रत्न, ओपेक होता है, ट्रांसपेरेंसी इसमें बिल्कुल नहीं होती है। तो अलग-अलग कलर आते हैं इसमें, जैसे कि आप ग्रीन कलर देख रहे हैं, ये बुध ग्रह के लिए काम करता है और इसका ब्रेसलेट भी आता है, इसकी माला भी आती है और हम अंगूठी पेंडल भी पहन सकते हैं। हकीक रत्न में बहुत अच्छी एनर्जी होती है जो हमारे ग्रहों पर काम करती है। तो ये वाला, अ, इसको ग्रीन एगेट इंग्लिश में कहते हैं और इसको हम पन्ना रत्न के स्थान पर धारण कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं रमन एस्ट्रोलॉजर जेमस्टोन एक्सपर्ट। दोस्तों, आप देख रहे हैं बहुत ही बेहतरीन रत्न उपरत्नों के अंदर इसका नाम है sulemani hakik. बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिजल्ट। ये तंत्र क्रियाओं में अगर आपको नज़र लग चुकी है, अगर आपके दुश्मन बहुत बढ़ चुके हैं, ना चाहकर भी आपके ऊपर फेलियर का ठप्पा बार-बार लग रहा है, तो दोस्तों ये रत्न सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बना है। ये अरबिक है, ओरिजिनल पत्थर, लैब टेस्टेड सर्टिफाइड आता है। इसे राइट हैंड की मिडल फिंगर में चांदी में दिन शनिवार या गले में पेंडेंट बनवा के आप इसे डाल सकते हैं। दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो बहुत जल्द, बहुत ही फास्ट माना जाता है।